दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1993 में रिलीज हुई शाहरुख खान की बाजीगर, साल 1992 में रिलीज हुई गोविंदा की Shola aur shabnam, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे साल 1991 में रिलीज हुई Ajay Devgan की Phool aur kaante फिल्म के बारे में। इन तीनों फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे, इन फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाला हूं कि इन तीनों फिल्मों में किस फिल्म ने बाजी मारी थी। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फिल्म Phool aur kaante की। तो 22 नवंबर 1991 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Ajay Devgan, आरिफ खान, madhoo, Amrishpuri और अरुणा ईरानी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था संदेश कोहली ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को दिनेश पटेल ने। फिल्म की कहानी लिखी थी इकबाल दुर्रानी ने और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को नदीम सरवण ने। तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर 11 लाख रुपए की कमाई की थी और box office India life time इस फिल्म ने 6.5 करोड़ रुपए का कारोबार किया था और पूरे वर्ल्ड में 11 करोड़ 75 लाख रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें Shola aur shabnam की, तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 23 जनवरी 1992 को। फिल्म में हमें नजर आए थे Govinda, divyabharti, गुलशन ग्रोवर और अनुपम खेर। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को पहलाज निहलानी ने। तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर 12 लाख रुपए की कमाई की थी और box office India life time इस फिल्म ने 6 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 10 करोड़ 75 लाख रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें बाजीगर की, तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 12 नवंबर 1993 को। फिल्म में हमें नजर आए थे शाहरुख खान, राखी गुलजार और kajol. फिल्म को डायरेक्ट किया था अब्बास मस्तान ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को गणेश जैन और चंपक जैन ने। फिल्म को म्यूजिक दिया था अनु मलिक ने और तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर 11 लाख रुपए की कमाई की थी और box office India life time इस फिल्म ने 7 करोड़ 75 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 14 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये क्राइम ड्रामा म्यूजिकल फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तो दोस्तों अब अगर बात करें बाजी की, तो यहां पर बाजीगर फिल्म साल 1993 में सबसे आगे रही। वैसे अपने टाइम में साल 1991 में फिल्म Phool aur kaante ने भी तगड़ी कमाई की थी, लेकिन फिर भी इन तीनों फिल्मों में बाजी जो मारी है वो मारी है बाजीगर ने। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों फिल्मों में कौन सी फिल्म है सबसे ज्यादा पसंद, कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you.